Hello students, welcome to ixamBee. आज के सेशन में हम ब्लड रिलेशन के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Introducing a woman to his wife, a man said, her sister mother is the only daughter of my maternal grandmother. अगर ऐसा आपको स्टेटमेंट में दे रखा है तो मैन और वुमेन का आपस में क्या रिलेशन है। इस स्टेटमेंट में एक आदमी ने अपनी पत्नी को एक महिला का परिचय देते हुए कुछ कहा है, तो आपको वो परिचय जो उसने दिया है उसके आधार पर अपने आंसर को निकालना है। आपको पता है यहाँ पर माई जो यूज हुआ है वो आदमी के लिए यूज हुआ है और आदमी की मैटरनल ग्रैंड मदर यानी मामा की साइड की ग्रैंड मदर क्या होती है दोस्तों, नानी। ठीक है, तो जनरेशन है दो बीच में, यहाँ पर उसकी कोई मदर होंगी और यहाँ पर उसकी नानी है, राइट। अब आपको दे रखा है only daughter of my maternal grandmother, यानी ओनली डॉटर ऑफ my नानी मतलब उस आदमी की मम्मी। ठीक है, तो इस स्टेटमेंट को आपने इस तरीके से तोड़ लिया। उसके बाद आपको दे रखा है her sister mother, her sister mother is the only daughter of my maternal grandmother. आपने ये चीज को तो कॉम्प्रीहेंड कर दिया कि वो उस आदमी की माँ है, हर आपको पता है इस वुमेन के लिए यूज हुआ है और आपको दे रखा है हर सिस्टर मदर, यानी वुमेन की कोई सिस्टर होगी, वुमेन की कोई सिस्टर होगी, वो जो सिस्टर है उसकी मम्मी मेरी मम्मी है। तो आपको पता है अगर आपको मैन और वुमेन के बीच में रिलेशन निकालना है तो ये भाई बहन का रिलेशन है, तो आंसर हो जाएगा ब्रदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि introducing a girl, Anita says she is the daughter of the only son of my paternal grandmother, then how is the girl related to Anita. यानी एक लड़की का परिचय करवाते हुए अनीता ने कहा वह मेरे दादी के इकलौते पुत्र की पुत्री है, वह लड़की अनीता से किस प्रकार संबंध रखती है। तो आपसे क्वेश्चन में ये पूछा गया है। आपको पता है जो ये माई है वो अनीता के लिए यूज हुआ है यहाँ पर, तो आपको क्या निकालना है, अनीता पेटर्नल ग्रैंड मदर, यानी अनीता पेटर्नल ग्रैंड मदर पापा के साइड की ग्रैंड मदर को क्या हम कहते हैं, दादी। तो आपको पता है यहाँ पर अनीता है, यहाँ पर उसकी दादी होंगी, तो आप यहाँ पर दादी लिख दीजिए। Only son, only son of दादी का मतलब अनीता के पापा, राइट।
आपको दे रखा है शी इज द डॉटर. अब शी किसके लिए यूज हुआ है? जो गर्ल को इंट्रोड्यूस कर रही है अनीता, ठीक है। तो शी इज द डॉटर, तो पापा की एक और डॉटर होंगी, तो आप यहाँ पर एक गर्ल लिख सकते हैं जो अनीता की बहन होंगी, राइट। तो how is girl related to Anita? So the correct answer for this particular question is बहन यानी सिस्टर, तो option 2 is the correct answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि introducing a boy Abhay says he is the brother of the daughter of my father's sister. अगर ये स्टेटमेंट आपको दे रखी है, एक लड़के का परिचय देते हुए अभय कहता है ये मेरे पिता की बहन की पुत्री का भाई है, तो वो जो बॉय है वो अभय से किस तरीके से रिलेट करेगा। अब आपको पता है ये जो माई है वो अभय के लिए यूज हुआ है और आपको पीछे से स्टार्ट करना है, तो माई फादर्स सिस्टर यानी अभय का जो फादर है उनकी कोई सिस्टर होंगी, राइट। तो इस स्टेटमेंट का ये मतलब है। आगे आपको दे रखा है he is the brother of the daughter of this sister, क्योंकि आपने आगे का तो कॉम्प्रीहेंड कर दिया है। ही का मतलब वो बॉय है, he is the brother of the daughter. अब इनकी कोई डॉटर रही होंगी, उसका वो भाई है जो वो बॉय है, ये आपस में भाई बहन है। तो अभय से इस बॉय का क्या रिलेशन होगा? दोस्तों आपको पता है अगर आपके पिता की बहन का कोई बेटा या बेटी है तो वो आ-, रिश्ते में कजन लगेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कजन। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि A star B means A is father of B, A minus B means A is brother of B, A plus B means A is mother of B. तो अगर आपको ऐसा दे रखा है तो निम्नलिखित कौन से ऑप्शंस का मतलब ये है कि पी सी का नाना है। तो आपको ऑप्शन बाय ऑप्शन आगे बढ़ना है और अपनी स्टेटमेंट को कॉम्प्रिहेंड करना है। तो पहली स्टेटमेंट को हम नजर डालते हैं। पी माइनस बी का मतलब क्या होता है दोस्तों कि P is brother of B. तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि पी क्या है, ब्रदर है बी का। आपको दे रखा है कि B star Q, B star Q का मतलब क्या है कि बी फादर है क्यू का। तो आप यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं क्यू चाइल्ड हो जाएगा बी का। और क्यू माइनस सी का मतलब क्या होता है दोस्तों कि क्यू ब्रदर है सी का। तो ऐसे कुछ आपको डायग्राम मिलेगा। क्या इससे आप ये कह सकते हो कि पी सी का नाना है? बिल्कुल भी नहीं कह सकते दोस्तों, क्योंकि नाना में तो दो जनरेशन का गैप चाहिए, यहाँ पे तो एक ही जनरेशन का गैप है, राइट। तो हम अपने ऑप्शन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर टू में आपको क्या दे रखा है, P star Q. P star Q का मतलब क्या होता है, P is the father of Q. तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि P जो है वो Q का फादर है। आगे आपको दे रखा है Q minus B. Q minus B का मतलब क्या है कि Q B का भाई है, तो आप यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं। B प्लस C का मतलब क्या है कि B जो है वो मदर है आपके C की। तो क्या इस वाक्य से आप कह सकते हैं ना कि P C का नाना है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। Therefore option number two is correct. Next question में स्टूडेंट्स आपको दे रखा है G मल्टीप्लाई बाय H का मतलब होता है H is father of G. G plus H का मतलब होता है G is wife of H. G divide by H का मतलब क्या होता है, G is brother of H. अगर ऐसा आपको स्टेटमेंट में दे रखा है तो M और T के बीच में आपको रिलेशन निकालना है अगर आपको ये स्टेटमेंट दे रखी है। तो हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। प्लस साइन का मतलब दोस्तों आपको पता है कि वाइफ है यहाँ पर, तो M जो है वो वाइफ है J की, तो यानी ये दोनों आपस में कपल हैं, राइट। उसके बाद आपको दे रखा है J divide by T। Divide का मतलब क्या होता है, J भाई है आपके T के, तो T का भी जेंडर हमें मालूम नहीं है, तो अभी हम उस पर पॉजिटिव और नेगेटिव साइन नहीं लगाएंगे। T मल्टीप्लाई बाय P का मतलब क्या है दोस्तों, मल्टीप्लाई का मतलब यहाँ पर फादर है, तो आपको पता चल गया ये मेल है और ये P के फादर हैं। P का रिलेशन अभी हमें मालूम नहीं है। What is the relation of M with T? तो सीधी सी बात है, M और T के बीच में जो रिलेशन है, यानी M जो है वो ननंद है T की, यानी सिस्टर इन लॉ है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि if A at the rate B means A is daughter of B, A hashtag B means A is father of B, A percentage B means A is mother of B, A dollar B means A is sister of B. तो अगर आपको ये सब स्टेटमेंट में दे रखा है तो आपको बताना है कि के एल से किस तरीके से रिलेटेड है इस स्टेटमेंट के आधार पर। तो हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, के एट द रेट एम से स्टार्ट करते हैं। एट द रेट का मतलब क्या होता है? डॉटर, यानी के जो है वो डॉटर है एम की, राइट। तो आपको पता है के का जेंडर और के डॉटर है एम की। अब हमें नहीं पता कि एम उसके माता है या पिता है, तो अभी के लिए हम छोड़ देते हैं। आगे देखते हैं एम डॉलर ओ, डॉलर का मतलब क्या है? सिस्टर, राइट। तो आपको पता चल गया कि एम जो है वो सिस्टर है ओ की, तो इन दोनों के बीच में क्या है? सिस्टर का रिलेशनशिप है। अब हमें नहीं पता कि ओ भाई है या बहन है। O at the rate P का मतलब क्या है कि O is the daughter of P. तो इन दोनों के बीच में बहन का रिलेशनशिप था, दोनों बहन है आपस में, और जो पेरेंट हैं वो पी हो जाएंगे, राइट। अब पी हैशटैग एल का मतलब क्या है? हैश का मतलब यहाँ पर फादर हैं कि भाई पी फादर हैं एल के, तो ये मेल मेंबर हो जाएंगे और यहाँ पर एल के वो फादर हैं, यानी ये आपस में तीनों भाई या बहन हो सकते हैं, राइट। तो आपको पूछा है कि के एल से किस तरीके से रिलेट करता है, तो के जो हो जाएगी वो भतीजी हो जाएगी क्योंकि वो फीमेल है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number 3।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि if A plus B means A is father of B, A minus B means A is the mother of B, A multiply B means A is the brother of B, then how M is related to K as per this statement. तो आप इस स्टेटमेंट को स्टार्टिंग से कॉम्प्रीहेंड करना शुरू कर सकते हैं। प्लस का मतलब आपको पता है कि फादर होता है, तो J is father of K, ठीक है।
उसके बाद आपको दे रखा है के मल्टीप्लाई एल। अब मल्टीप्लाई का मतलब क्या है? ब्रदर, तो के ब्रदर हैं एल के, तो अभी हमें एल का जेंडर मालूम नहीं है। उसके बाद हमको दे रखा है एल माइनस एम, माइनस का मतलब होता है मदर, यानी ये फीमेल हैं और एम जो है वो बेटा या बेटी हैं, इसका जेंडर हमें मालूम नहीं है। अभी क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है? How is M related to K. अब जब हमें इसका जेंडर ही मालूम नहीं है तो हम एक डेफिनेट कंक्लूजन पे नहीं आ सकते। देयरफॉर आंसर क्या हो जाएगा? Can not be determined.
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि A is sister of B, C is brother of A, D is brother of E, E is mother of B and F is father of C. अगर आपको ये पजल दे रखी है और आपसे पूछा गया है how F is related to D, तो पजल को हम स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे और अपने आंसर की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपको दे रखा है A is sister of B, यानी ए फीमेल हैं और वो बी की सिस्टर हैं। साथ ही साथ आपको दे रखा है कि C is brother of A, यानी एक सी और हैं जो ए के भाई हैं और वो मेल हैं, राइट। इसके बाद आपको दे रखा है E is mother of B, यानी इनकी जो मदर हैं, इन ये आप आपको ये पता चल गया कि ये आपस में भाई बहन हैं और ई इनकी मदर है, राइट। तो ई अगर बी की मदर है तो सी और ए की भी मदर होंगी वो भी, तो ई मदर है, राइट। अब आपको दे रखा है F is father of C, तो इनके जो पिता हैं वो एफ हैं और दोनों आपस में कपल हैं। इसके बाद आपको दे रखा है D is brother of E, यानी ई के भाई हैं जो डी हैं। तो ये आपको पजल दे रखी थी और आपसे क्या पूछा था, how F is related to D. तो एफ क्या हो जाएंगे दोस्तों, डी के ब्रदर इन लॉ यानी साला। So the correct answer for this particular question is option number 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। P F's father has a grandchild, यानी पी एफ का पिता है जिसका एक पोता या पोती है। Vartika is the mother of K who has a son N, but K is not the daughter. K has a brother. Vartika and P are married. अगर ये आपको पजल दे रखी है तो एन और पी के बीच में क्या रिलेशन है। अब आपको पता है कि जो वर्तिका है और पी है वो आपस में मैरिड है, राइट। और पी जो है वो एफ का पिता है, तो ये मेल हो गया, तो वर्तिका क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी, और ये दोनों आपस में क्या है, मैरिड। अब पी जो है वो एफ का पिता है, तो आप इसको यहाँ पर लिख सकते हैं एफ को, राइट। और आपको पता है ये वर्तिका जो है वो एफ की माता हो जाएंगी। आगे की स्टेटमेंट आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको दे रखा है कि इनका एक ग्रांड चाइल्ड भी है, तो यहाँ पर पीस ग्रांड चाइल्ड आप लिख सकते हैं, क्योंकि अभी उसका हमें जेंडर नहीं मालूम है कि वो बेटा है या बेटी है या पोता है या पोती है। उसके बाद आप देख सकते हैं स्टेटमेंट में Vartika is the mother of K. तो वर्तिका है, उनका एक बेटा और बेटी और है जो के है, who has a son N, ठीक है, जिसका एक बेटा है जो एन है, right. But K is not the daughter, इसका मतलब के एक मेल मेंबर है। उसके बाद आपको क्या निकालना है, how N is related to P. N और पी के बीच में आपको रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करना है। तो सीधी सी बात है, ये क्या हो जाएगा, ग्रैंडसन। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1। आई होप आपको ब्लड रिलेशन के सारे टाइप्स के क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। And thanks for watching ixamBee.